नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन इंडिया चैनल पर। तो आइए बात करते हैं ताज़ा मौसम अपडेट की। दोस्तों, आपको बता दें कि देश में यूपी, एमपी, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र में पिछले कई दिनों से बाढ़ के हालात बने हुए हैं। वहीं अब राजस्थान की भी बारी आ चुकी है। पिछले 24 घंटों में राजस्थान में कई जिलों में भारी से अति भारी बारिश देखने को मिली है, जिससे कई जिलों में बाढ़ के हालात बनने लग गए हैं। तो दोस्तों, मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी जानना चाहते हो तो आप बस हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहेगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ताज़ा मौसम की जानकारी मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और बताते हैं देश के तमाम राज्यों का मौसम पूर्वानुमान। तो दोस्तों, सबसे पहले राजस्थान के मौसम की बात की जाए तो राजस्थान में मानसून पूरी तरह से मेहरबान है। पिछले 24 घंटे में प्रदेश में उदयपुर, कोटा और बीकानेर संभाग में मानसून का जोर रहा है। उदयपुर, सिरोही, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, झालावाड़, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, अजमेर, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर जिलों में कहीं कहीं भारी से अति भारी बारिश दर्ज की गई है। प्रदेश में सबसे ज़्यादा बारिश डूंगरपुर जिले के आसपुरा में 360 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। वहीं जोधपुर जिले के फलोदी शहर में रविवार शाम करीब आधा पौन घंटे मेघ गर्जना के साथ जमकर बादल बरसे। इसके अलावा आसपास ग्रामीण इलाकों में भी हल्की से मध्यम बारिश हुई है। आपको बता दें कि madhya pradesh में हुई भारी बारिश का असर अब राजस्थान में भी देखा जा रहा है। चंबल के सबसे बड़े गांधी सागर बांध को 1306 फीट के जल स्तर से पहले ही खोलना पड़ा, जबकि बांध की पूर्ण भराव क्षमता 13.12 फीट है। गांधी सागर से 10 छोटे गेट खोलकर पचानवे हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। गांधी सागर में लगभग डेढ़ लाख क्यूसेक पानी की आवक होने से जल स्तर लगातार बढ़ रहा है। पिछले साल इसी गांधी सागर बांध के कारण चंबल में तबाही मच गई थी। इस बांध के भी दो गेट खोले गए हैं। बांध की अधिकतम क्षमता ग्यारह सौ सत्तावन पॉइंट पचास फीट है। भारी बारिश की वजह से बूंदी जिले के जवाहर सागर बांध भी पानी से लबालब हो गया है। इस बांध के गेट खोलने की तैयारी की जा रही है। प्रदेश के आदिवासी बांसवाड़ा जिले में पिछले पाँच दिन से तेज बारिश का दौर जारी है, जिससे यहाँ जनजीवन बुरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। डूंगरपुर में रविवार को हुई तेज बारिश से लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि रविवार को झालावाड़ जिले के कुशलगढ़ में पशु चराने जंगल में गए चार बच्चे अचानक आई बारिश से बचने के लिए एक खंडहर मकान में पहुंचे, लेकिन तेज बारिश के कारण मकान की छत गिर गई, जिससे बच्चे नीचे दबने से मौत हो गई है। मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को प्रदेश के अलवर, दौसा, सीकर जिलों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बाड़मेर, चुरू, जोधपुर, नागौर, जालोर जिलों में भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है।
अब दोस्तों, uttar pradesh राज्य के मौसम की बात की जाए तो भारतीय मौसम विभाग ने 1 और 2 सितंबर के लिए तेज बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है। इस दौरान प्रदेश के कई हिस्सों में धूप के कारण उमस लोगों को परेशान करेगी। आपको बता दें कि आसमान में एक बार फिर काले काले बादल छा गए हैं, मानो किसी भी समय वह बरसने को आतुर हैं। मौसम विभाग ने 31 अगस्त के अलावा 1 और 2 सितंबर को प्रदेश के कई जिलों में बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है। यह कहीं अधिक होगी तो कहीं कम। इस दौरान तेज रफ्तार से हवाएं भी चलेगी। मौसम विभाग ने 1 और 2 सितंबर के लिए तेज बारिश का पूर्वानुमान uttar pradesh के लिए जारी किया है। इस दौरान कई हिस्सों में धूप के कारण उमस से लोगों को परेशानी होगी। स्थानीय मौसम विभाग ने बताया है कि अयोध्या के मौसम विभाग के अनुसार अभी आने वाले सप्ताह भर बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग का कहना है कि एक बार फिर से मानसून सक्रिय हो रहा है, जिसके तहत लखनऊ और आसपास के जिलों में निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसके अगले 4 दिनों तक सक्रिय रहने के आसार हैं। शनिवार को दिन भर प्रदेश के कई जिलों में कहीं तेज तो कहीं मध्यम बारिश हुई है। रविवार को भी सुबह से आसमान में बादल छाए रहे और बीच-बीच में सूर्य देव के भी दर्शन हुए। सुल्तानपुर में शनिवार को रात बूंदाबांदी हुई, अभी भी बादल छाए हुए हैं। अब दोस्तों, madhya pradesh राज्य के मौसम की बात की जाए तो मौसम विभाग ने 8 जिलों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है। madhya pradesh के लगभग सभी जिलों में इस समय बारिश का दौर चल रहा है। बात अगर राजधानी भोपाल की करें तो यहाँ पर शुक्रवार की रात से ही बारिश का दौर चालू है। शनिवार को सुबह से ही यहाँ पर बारिश का दौर लगा रहा। दिन में मौसम का आना जाना रहा, वहीं शाम होते ही लगातार भारी बारिश शुरू हो गई। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि बीते कुछ दिनों, दिनों से बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का क्षेत्र का असर अब madhya pradesh में दिख रहा है। आपको बता दें कि होशंगाबाद, विदिशा, सिवनी, बालाघाट, भोपाल और अन्य इलाकों में बारिश के बाद कई इलाकों में पानी भर गया है। इंदौर में भी सुबह से बारिश हो रही है। जबलपुर में नर्मदा नदी में उफान से ग्वारी घाट डूब गया है। नदियों में उफान से कई जगहों पर सड़क मार्ग बंद कर दिए गए हैं। भोपाल सीहोर में लगातार बारिश से बड़ा तालाब लबालब हो गए हैं, जिससे शनिवार को रात 12 बजे कलियासोत के सभी 13 गेट खोले जा चुके हैं। देर रात 1:30 बजे तक भदभदा के सभी 11, कलियासोत के 13 और कोलार के 8 गेट खोल दिए गए हैं। रात को बारिश नहीं होने से राहत मिली और कलियासोत के 8 और भदभदा के गेट कम करके साथ ही खुले हुए हैं। मौसम विभाग ने आने वाले 24 घंटों में उज्जैन संभाग, सागर संभाग, जबलपुर संभाग, रतलाम, नीमच, मंदसौर, धार में और अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी में अति भारी बारिश को लेकर साथ ही बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। वहीं होशंगाबाद, इंदौर, उज्जैन, भोपाल, चंबल एवं ग्वालियर संभाग जिलों में गरज चमक के साथ कहीं कहीं बौछारें भी पड़ सकती हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि देश के कई राज्यों में भारी बारिश की वजह से हालात असामान्य हो गए हैं। उत्तर प्रदेश के 16 जिलों में सात सौ बानवे गाँव बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। देश में मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो गया है। यही वजह है कि कई राज्यों में भारी बारिश की वजह से हालात बिगड़ गए हैं। भारी बारिश की वजह से उत्तर प्रदेश के 16 जिलों में सात सौ बानवे गाँव बाढ़ की चपेट में हैं, जबकि madhya pradesh में नदियां गंगा खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं, जिसकी वजह से कई सैकड़ों गांव जलमग्न हो गए हैं। यही नहीं, ओडिशा और छत्तीसगढ़ में भी नदियां उफान मार रही हैं। ओडिशा में महानदी में पानी का जल स्तर बढ़ने की वजह से बाढ़ का संकट गहरा गया है। आपको बता दें कि इससे पहले बिहार और पूर्वोत्तर का असम राज्य भी बाढ़ का दंश झेल चुका है। असम में बाढ़ की वजह से सैकड़ों लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहीं भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने देश के कुछ इलाकों में अगले 24 घंटों के भीतर भारी से अति भारी बारिश होने की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने madhya pradesh, uttar pradesh, haryana समेत कई राज्यों के इलाकों में भारी बारिश की संभावना जताई है। ऐसे इलाकों में madhya pradesh, uttar pradesh, haryana समेत कई राज्यों में इलाके शामिल हैं। देश की राजधानी दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में भारी बारिश की वजह से यमुना नदी का जल स्तर चढ़ गया है। दिल्ली एनसीआर में तेज बारिश से नदियां उफान मार रही हैं। सरकारी आंकड़ों के अनुसार दिल्ली में यमुना नदी का जल स्तर दो सौ तीन पॉइंट अट्ठानवे मीटर तक पहुंच गया है। वहीं दिल्ली में अगले 24 घंटों में भारी से मध्यम बारिश को लेकर चेतावनी जारी की गई है। मौसम की जानकारी देने वाली स्काईमेट एजेंसी के मुताबिक अगले 24 घंटों में गुजरात, दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान और दक्षिणी पश्चिमी madhya pradesh में मध्यम से भारी बारिश जारी रहने की संभावना जताई गई है। इन भागों में कुछ स्थानों पर मूसलाधार बारिश के भी आसार हैं। कोंकण और गोवा, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। वहीं शेष पूर्वोत्तर भारत, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, पूर्वी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। आगे बात करें tamilnadu में भी कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। पश्चिम बंगाल, haryana के कुछ हिस्सों, punjab, पश्चिम uttar pradesh, विदर्भ, पश्चिमी के शेष हिस्सों, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और आंतरिक कर्नाटक में भी हल्की बारिश के आसार जताए गए हैं।
मौसम विभाग का कहना है कि गहरे निम्न दबाव का क्षेत्र आगे बढ़ते हुए अब पश्चिमी madhya pradesh और इससे सटे राजस्थान पर पहुंच गया है। इसके साथ में बना एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र 7.6 किलोमीटर पर बना हुआ है। इस निम्न दबाव के चलते गुजरात के कच्छ क्षेत्र तक बनी हुई एक ट्रफ रेखा है। मानसून की अक्षीय रेखा बीकानेर और निम्न दबाव के क्षेत्र से होते हुए झांसी, जमशेदपुर, बालासोर और बंगाल की खाड़ी तक बनी हुई है। वहीं तमिलनाडु के तटीय भागों से कोमोरिन क्षेत्र तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है। हालांकि यह बहुत सशक्त नहीं है, जिसके चलते अगले 24 घंटों में कुछ राज्यों में भारी बारिश देखने को मिलेगी तो कई राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश के आसार जताए जा रहे हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें। और साथ ही एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आप तमाम राज्यों का मौसम पूर्वानुमान जानना चाहते हो विस्तार से तो हमारी वेबसाइट है W W dot education India live dot com पर विजिट कर सकते हैं और विस्तार से मौसम की जानकारी जान सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, धन्यवाद।